हेलो गाइस तो कैसे हैं हो आप सब लोग? आपका मेरे YouTube channel Pooja soni के volgs पर एक बार फिर से वार्मली welcome. तो गाइस हम आज grand machal का विज़िट करने वाले हैं। तो ये जो है मेन गेट के बाहर का व्यू है, मेन गेट के बाहर इस तरीके से बड़ा बोर्ड लगा हुआ है। तो इसके बाद हम आ जाते हैं अंदर, तो यहाँ से हम इंटर होंगे। और जैसा कि अभी वैलेंटाइंस डे आने वाला है तो इन लोगों ने रेड एंड वाइट थीम रखी हुई है। तो थीम के अकॉर्डिंग ही इन लोगों ने रेड एंड वाइट डेकोरेशन भी कर रखा है। तो चलिए अब हम अंदर की ओर बढ़ते हैं। तो आप देख ही सकते हो यहाँ पर भी इन लोगों ने कितनी सुंदर गार्डनिंग कर रखी है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। और यहाँ पर यूनिक यूनिक से प्लांट्स हैं। और इस साइड में जीप वगैरह, बाइसिकल वगैरह मिलती है जो आप चला सकते हो। और यहाँ पे है ढाबा रेस्टोरेंट। तो इन्होंने यहाँ बाहर भी टेबल्स लगा रखी है खाने के लिए। अगर आपको बाहर खाना है तो आप बाहर खा सकते हो, यदि आपको अंदर खाना है तो आप यहाँ पर अंदर भी खा सकते हो। एज your wish, जैसी आपकी इच्छा। तो ये हो गया खाने का कंप्लीट। तो चलिए गाइस हम और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर इस साइड में झूले हैं, तो ये वाला एक झूला है। तो मैं अभी आपको इसकी वीडियो बता देती हूँ। यहाँ पर बहुत यूनिक यूनिक से झूले हैं, आप जिस तरीके से झूलना चाहते हो आप झूल सकते हो। तो गाइस मैं आपको साथ ही साथ बताती चलूँ कि ये कहाँ पर बना हुआ है। तो ये है धार रोड पे। तो गाइस मैंने सोचा कि आप होम रेमेडीज़ और रेसिपीज़ देखकर बोर हो जाएँगे, इसलिए बीच-बीच में कुछ इंटरवल यानी कुछ यूनिक होना चाहिए। तो हम grand machal आए हुए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको grand machal का ही टूर कराया जाए। तो फिर क्या था, मैंने फटाफट से कैमरा उठाया और कैप्चर करना स्टार्ट कर दिया। तो आपको वीडियो कैसी लग रही है ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर दीजिए, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए और जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। जो लोग इंदौर और धार से बिलोंग करते हैं उन्हें तो ये पता ही है, और अगर आप इंदौर आना चाहते हो तो आप यहाँ पर ज़रूर आइए, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो ये हो गया झूला। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर रेड थीम के अकॉर्डिंग आप देख ही सकते हो कितने अच्छे से रेड हार्ट लगा रखे हैं इन्होंने। और यहाँ से हमें टिकट्स लेने होते हैं, इस तरीके के बेल्ट मिलते हैं यहाँ पर। इन्हें पहनकर ही आपको अंदर घूमने की परमिशन मिलती है। अगर आपने ये नहीं पहने तो आपको अंदर नहीं जाने दिया जाएगा। तो चलिए अब हम और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आइसक्रीम के और चाट के ठेले हैं, तो आप चाहो तो यहाँ से भी खा सकते हो चाट वगैरह। और तो गाइस यहाँ पर इन लोगों ने एलईडीज़ लगा रखी है। ये इन एलईडीज़ के ज़रिए बताना चाह रहे हैं कि यदि आप यहाँ पर किसी का बर्थडे या फिर कुछ फ़ंक्शन मनाना चाहते हो तो आकर बना सकते हो। तो अब हम कैफ़े के अंदर आ चुके हैं और कैफ़े के अंदर का व्यू कुछ इस तरीके से है। तो इन्होंने यहाँ पर ग्रीनरी को ध्यान में रखते हुए डेकोरेशन किया है, जो कि बहुत ही सुंदर है। तो आपको यहाँ पर आकर बहुत ही रिलैक्स फील होगा। वैसे भी ग्रीनरी से हमें बहुत ही सुकून मिलता है। तो कैफ़े के अंदर भी इन लोगों ने बच्चों को खेलने के लिए प्ले एरिया बनाया हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे गेम हैं जो बच्चे आकर खेल सकते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने डेकोरेशन के लिए क्यूट सा एलिफेंट लगाया हुआ है और यहाँ पर छोटे बच्चों को खेलने के लिए है सॉफ्ट प्ले एरिया और यहाँ पर भी आप खेल सकते हो और ये वाला भी है जो छोटे बच्चों के लिए ही है। जैसा कि आप देख ही सकते हो अभी नित्या अंदर खेल रही है। तो चलिए गाइस अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर इन लोगों ने इंडोर गेम्स रख रखे हैं जैसे कैरम, चेस और यहाँ पर टेबल टेनिस भी है और बैडमिंटन भी है और बहुत सारे गेम्स यहाँ पर अवेलेबल है। और यहाँ की सबसे अच्छी ख़ास बात मुझे यह लगी कि यहाँ पर प्ले के साथ साथ बहुत लाइट साउंड में सॉन्ग्स चल रहे थे जो कि बहुत रिलैक्स फील करवा रहे थे। तो गाइज़ ये कैफ़े के अंदर का व्यू है। अब हम आ जाते हैं कैफ़े के बाहर। तो आप जो ये वाला ब्लू वाला वाटर देख रहे हैं, यहाँ पर फ़िश पेडिक्योर होता है। तो आप यहाँ पर फ़िश पेडिक्योर भी करवा सकते हो। तो गाइस अब हम और यहाँ से आगे चलते हैं। तो यहाँ से आगे बढ़ने पर एक इंटर गेट है। यहाँ पर आपने बेल्ट पहने हैं या नहीं, आपकी चेकिंग होती है। उसके बाद आप यहाँ से इंटर करेंगे और जैसे ही आप इंटर करेंगे वैसे ही आपको एक बड़ा सा हिमैन दिखेगा जो बहुत ही क्यूट है। उसके बाद यहाँ पर स्विमिंग पूल है जहाँ पर ओनली फॉर किड्स ही अलाउ है। ये सिर्फ़ बच्चों के लिए ही है। तो यहाँ पर इन लोगों ने बच्चों की प्लेइंग पर विशेष ध्यान दिया है। तो यहाँ पर एयर बलून बच्चों की इंजॉय करने के लिए और बोटिंग है। तो बच्चे यहाँ पर बोटिंग भी कर सकते हैं। तो इसके बाद हम आ जाते हैं ड्राइविंग एरिया में, जो कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर बहुत ही मज़े मज़े की बाइसिकल्स है, जीप्स है, तो आप इन्हें ड्राइव कर सकते हो। तो यहाँ पर बच्चों से लेकर बड़ों तक के लिए बाइसिकल्स अवेलेबल हैं। तो अब हम और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर है, इन लोगों ने कुछ डक्स रख रखी है यहाँ पर। ये वाला एरिया अभी शायद तक बंद है। तो अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर सीढ़ियाँ हैं, हम ऊपर चलते हैं और फिर ऊपर का व्यू देखते हैं।
तो यहाँ पर सामने की ओर खेत है और यहाँ पर एक घोड़ा भी है, आप चाहो तो घोड़े की भी सवारी कर सकते हो और इस साइड भी खेत है और वो जो सामने मेन रोड है और यहाँ पर सीढ़ियाँ हैं, आप फ़ोटो शूट कर सकते हो या फिर आप प्ले भी कर सकते हो। तो अब हम यहाँ से भी थोड़ा और आगे की ओर चलते हैं। तो यहाँ पर भी झूले हैं और इस साइड जो है खेत है। तो यहाँ पर झूले हैं और ये वाले जो झूले हैं ये बड़ों के लिए हैं। और इन्होंने कुछ इस तरीके से मधुमक्खी के छत्ते टाइप बना रखे हैं जो कि जूट के बने हुए हैं। ये डेकोरेशन के लिए हैं और ये बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर भी आगे एक रेस्टोरेंट है जहाँ पर आप खा पी सकते हो आराम से और यहाँ पर फ़ोटोशूट भी कर सकते हो। तो यहाँ से इस साइड जंगल वॉक है और यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है और इस साइड जो है गोल्फ कोर्स है। आप यहाँ पर गोल्फ भी खेल सकते हो। गोल्फ के लिए ग्राउंड बना रखा है और इसका पूरा व्यू कुछ इस तरीके से है। और जब हम यहाँ से जंगल वॉक की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ पर ऊँट भी है, आप चाहो तो ऊँट की भी सवारी कर सकते हो। तो जब हम यहाँ से और आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक झूला है, इसमें चार लोग एक साथ बैठ करके झूल सकते हैं। तो अगर आप झूलने के शौकीन हो तो आप यहाँ पर झूल भी सकते हो। ये सिर्फ बड़ों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। तो ये इस तरीके से धीरे-धीरे ऊपर की ओर जाता है। तो गाइस आप तब तक झूले का पूरा व्यू देख लीजिए और साथ ही साथ वीडियो को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी कर दीजिए। और वीडियो आपको कैसी लग रही है आ, मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और गाइस अगर आप ये वीडियो अपने प्यारों के साथ यानी आपके दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हो तो इसमें शेयर का ऑप्शन भी दे रखा है, आप शेयर भी इसे कर सकते हो।
हाँ ठीक नहीं नहीं हाँ बस बिल्कुल ठीक नहीं आने वाले।
तो गाइस ये था झूले का व्यू और हम इसके आगे चलते हैं। तो छोटे बच्चों के लिए झूले हैं जहाँ पर नित्या झूल रही थी, तो मैंने इसकी भी पिक ऐड कर दी है। तो गाइस ये था grand machal का विजिट। फिर मिलेंगे इसी तरह, तब तक के लिए बाय बाय।